Hello Gemini, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपनी लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखने वाले हैं आपका अक्टूबर का मंथ कैसे रहने वाला है। तो उससे पहले मैं यही कहूँगी कि अगर आपको Personal Reading चाहिए तो आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे होंगे, यहाँ पे Instagram है, व्हाट्सएप है, आप वहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको नवरात्रि रिलेटेड Remedies चाहिए तो उसके लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन रम-, अ, नवरात्रि से पहले, चूँकि ये जो Remedies है वो नवरात्रि में परफॉर्म करनी है आपको, ठीक है। Okay, let's see. Okay okay, एक कार्ड जो यहाँ पे टर्न हो चुका है उसको मैं ले लेती हूँ यहाँ पे लाइफ पर्पस। एक कार्ड और लेंगे आपके लिए इस डेक से। Universe please guide the garden. Okay, आप में से काफ़ी लोग यहाँ पे अपने लाइफ पर्पस की तरफ जाते दिखाई दे रहे हो ना, ये आपके लिए कहूँगी कि अक्टूबर के मंथ में। और अगर आपका हार्ट चक्रा ब्लॉकेज था ना, कोई भी रीज़न हो सकता है, किसी ने हर्ट किया हो, किसी ने चीट किया हो, धोखा दिया है आपको, अ, या फिर कह लीजिए कि, अ, आपका ही हार्ट चक्रा इम्बैलेंस हो गया था किसी भी रीज़न से, यहाँ पे वो भी एक, अ, कारण बन सकता है। कॉन्फ्लिक्ट्स में चले गए थे किसी के साथ आप, तो वो भी एक कारण हो सकता है। जो भी रीज़न हो, बट अगर अब आपका हार्ट चक्रा मैं देख पा रही हूँ कि ओपन होता, बैलेंस होता दिखाई दे रहा है और आप यहाँ पे दिल से सबकी मदद करते हुए दिखाई दे रहे हो, दिल से सारे रिश्ते निभाते हुए दिखाई दे रहे हो। हो सकता है आपको किसी से प्यार भी हो जाए, पॉसिबिलिटीज़ है, ठीक है। और अपने लाइफ पर्पस की तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हो। आपको अपने October Month में ये, अ, फील हो सकता है कि मेरा लाइफ पर्पस क्या है, या फिर हो सकता है आप दूसरों की बहुत ज़्यादा मदद करने वाले हो इस समय पे, क्योंकि हम सबका एक लाइफ पर्पस तो ज़रूर है, वो है सबकी मदद करना, दूसरों की मदद करना। तो वो भी यहाँ पे आप मुझे करते हुए दिखाई दे रहे हो, जिससे आप अपने लाइफ पर्पस, पर्पस की तरफ कनेक्ट होते हुए दिखाई दे रहे हो। दूसरा, आप अपने ऊपर ध्यान दे रहे हो, अपनी लाइफ पे ज़्यादा फोकस कर रहे हो, खुद की लाइफस्टाइल और रिच करने की कोशिश कर रहे हो, खुद ही अकेले खुश रह रहे हो, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, मैं अकेले भी खुश रह लेता हूँ, ऐसा भी दिखाई दे रहा है। हो सकता है आप में से काफ़ी लोग स्पिरिचुअल पाथ पे भी चलने लग जाओ, ठीक है, बट आप अपनी लाइफ में खुश हो और अपनी लाइफ को और बेहतर बनाने की कोशिश में लगे हुए हो, ऐसा कार्ड आपके लिए दिखा रहा है। Let's see और क्या मैसेज है। Universe please guide. Okay, ये card goddess of the moon and seven chakra, yes, intuitive, काफ़ी ज़्यादा इंट्यूटिव इस समय पे हो सकते हो आप अपने इमोशंस पे। गॉडेस है तो आप अपने इमोशंस पे कंट्रोल पाते हुए दिखाई दे रहे हो, जो इमोशंस ओवरफ्लो हो रहे थे, ठीक है। हो सकता है ये भी एक रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से आपका हार्ट चक्रा ब्लॉकेज था, बट आप उस पर भी कंट्रोल पाते हो आप दिखाई दे रहे हो। इंट्यूटिव। और मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है आप अपनी लाइफ को बहुत ज़्यादा प्राइवेट रखने की कोशिश करोगे, आप नहीं चाहोगे कि लोगों को पता चले कि मेरी लाइफ में क्या चल रहा है, मैं क्या फील कर रहा हूँ या फील कर रही हूँ, तो ये चीज़ों को आप करोगे। बट आपका यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि यूनिवर्स से एक बहुत गहरा कनेक्शन बन रहा है, जिसकी वजह से आपको मैसेजेस चैनल हो सकते हैं और आप इस समय पे खुद को प्रायोरिटी पर रखोगे, ठीक है। और हाँ, थर्ड आई चक्रा भी ओपन हो सकता है, बहुत पॉसिबिलिटीज़ हैं यहाँ पे आप, आप में से काफ़ी लोग के लिए। आइए देख लेते हैं। Suffering in silence and disruption, ठीक, इस वजह से भी शायद अपनी लाइफ को काफ़ी प्राइवेट रख रहे हो। देखो स्पिरिचुअल पाथ कभी भी आसान रहा ही नहीं है, पहले बता दूँ, स्पिरिचुअल पाथ कभी भी आसान रहा ही नहीं। और जब स्पिरिचुअल पाथ पे इंसान चल रहा होता है ना, तो अपने लाइफ पर्पस तक ज़रूर पहुंचता है, लेकिन कठिनाइयों से। पास्ट की जो भी आपकी फीलिंग्स थी, आपकी जो भी एक्सपेक्टेशंस, आपकी जो भी नज़रिया चीज़ों को देखने का, या जो भी कह लीजिए, सब कुछ ख़त्म होके आप एक न्यू बिलीफ सिस्टम के साथ आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हो। पुराने आप जो थे ना, वो कहीं अब ख़त्म होते हुए आप न्यू आप में आप कदम रखते हुए दिखाई दे रहे हो। और मैं देख पा रही हूँ कोई भी पेन आपको है ना, आप बहुत ज़्यादा लोगों से डिस्कस या किसी के सामने रोना धोना नहीं करने वाले, उसको अपने तक ही रखोगे और वेट करोगे कब मेरे लाइफ में सूरज निकलेगा, कब मेरी लाइफ में सब कुछ ठीक होगा, सब बैलेंस होगा, और वो ज़रूर होगा, ठीक है। कोई चीज़ ऐसी है जो आप पेन लेके ढो सकते हो उसको, बट ये आपकी स्पिरिचुअल पाथ का एक कह लीजिए कि एक पार्ट है, जिसमें जब आप सीखोगे कि let go कैसे करते हैं चीज़ों को। हमें पेन तभी मिलता है जब हम किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं। वो अटैचमेंट अगर हम ख़त्म कर देते हैं उस चीज़ से, तो हमें वो पेन से रिलीफ मिल जाता है। यहाँ पे आपका जो मेन चीज़ है, लेसन है, वो है let go करना। हम चीज़ों को कैसे let go कर सकते हैं, ठीक है, फ्रीली रह सकते हैं, ठीक। आइए देखते हैं और क्या मैसेज है। मेन मैसेज आपके लिए यहाँ पे जेमिनाई यही दिख रहा है, जितना आप let go करोगे चीज़ों को उतना आपके लिए अच्छा है। तो कोशिश करिए October Month में चीज़ों को let go करो, बहुत ज़्यादा दिल से मत लगाओ, बहुत ज़्यादा सोचो मत किसी चीज़ के बारे में, ठीक है। जो होना होगा वो होगा, वो होके रहेगा, पर आपके अंदर एक बहुत बड़ा बदलाव मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। आप में से काफ़ी लोग एक ऐसे मार्ग में हो जो सब जानना चाहते हैं कि मैं क्यों हूँ उस धरती पर, और आपको वो पर्पस पता चलता दिखाई दे रहा है। करेज आपका बढ़ता दिखाई दे रहा है, ठीक है। I live life passionately and courage. किसी से डरोगे नहीं। जब जो इंसान इस तरह का समय देख लेता है ना अपने जीवन में, उसको फिर अपने लाइफ में किसी चीज़ का डर नहीं होता। डरूँ किस चीज़ से, डरूँ किस चीज़ से, ठीक है। तो यहाँ पे खुद का वो करेज रखने के लिए भी ना, मैंने बोला आप पहले ही अपनी लाइफ को काफ़ी प्राइवेट रखोगे, आप मौका ही नहीं दोगे सामने वाला आपकी कोई भी कमजोरी या किसी भी नर्व्स या किसी वीकनेस का कोई फ़ायदा उठा सके, ठीक है। फिलहाल और मैं जिस तरह से आप ये देख भी रहे हो, काफ़ी नवरात्रि का वाइब्स दे भी रहा है ये, ठीक है। तो काफ़ी इंजॉय करते हुए भी दिखाई दे रहे हो। और यही चीज़ जितनी भक्ति में इस समय पे आप जितना स्पिरिचुअल आप हो जाओगे, उतना आप पुराने अपनी इस पुरानी सेल्फ को छोड़कर एक नई सेल्फ में इंटर कर रहे हो। पता है ये बहुत आसान नहीं होता, किसी के लिए भी स्पिरिचुअल अवेकनिंग से गुजरना आसान नहीं होता, स्पिरिचुअल पाथ पे चलना आसान नहीं होता और ये जो जो ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरना होता है ना, वो भी आसान नहीं होता। तो कहीं ना कहीं आप इसको बहुत बखूबी से निभाओगे यहाँ पे, करेजियसली, ठीक है, जो होगा देखा जाएगा। और इस चीज़ को भी इंजॉय कर रहे हो कि जो भी ये पीरियड चल रहा है स्पिरिचुअल अवेकनिंग का, इसको भी मैं इंजॉय कर रहा हूँ, ठीक है। वो जो डर था ना, वो डर आपके मन में किसी चीज़ का ख़त्म हो रहा है। डर कब होता है? जब हमें किसी चीज़ को खोने का डर होता है। वो डर ही नहीं है अब आपके मन में, वो डर नहीं दिखाई देगा। अब आप चीज़ों को ना let go करोगे, जैसे मैंने बोला, हाँ, let go की एनर्जी में जाते हुए दिखाई दे रहे हो, चीज़ों को let go करते हुए ज़्यादा दिखाई दे रहे हो आप। तो ये थी आपकी रीडिंग यहाँ पर। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.